नमस्कार, मैं doctor Gopa Chakrabarti RiyazGuru channel पे आपका स्वागत करती हूँ। इतने सारे ताल का वीडियोस तो बहुत कम लोगों ने YouTube में डाला है। मैंने कोशिश किया है जितने भी तालों के बारे में आपको जानना चाहिए, जितने भी तालों के साथ आप गाना चाहते हैं या गाते हैं यूजुअली, सारे ताल के बारे में मेरे चैनल पे मैं चर्चा करूं। और देखते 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 बहुत सारे ताल का जर्नी मैंने करवा दिया है, ताल आपको मैंने सिखा दिया है। आपके बहुत सारे कमेंट्स आता है और आप मुझे <laughs> शुक्रिया देते हैं। शुक्रिया तो मैं आपका करना चाहती हूँ क्योंकि आप लोग मुझे बहुत प्रोत्साहन देते हैं, जिसके वजह से मेरे जो Dr Gopa Chakrabarti चैनल है उस 1 लाख के ऊपर सब्सक्राइबर्स हो गए हैं। और मैं चाहती हूँ कि इस चैनल को भी आप इस तरीके से प्यार दीजिए ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मैं पहुँच पाऊँ। आज जो ताल है ये कह सकते हैं कि त्रिताल का ही जुड़वा भाई है, बिल्कुल त्रिताल जैसे है, सिर्फ बोल को थोड़ा बहुत आगे पीछे करके ये ताल को बजाया जाता है। ताल का नाम है पंजाबी। देखिए, पंजाबी ताल एक्चुअली पंजाब में ज़्यादा बजता है, आपको नाम से ही पता चल गया है। त्रिताल को थोड़ा सा ट्विस्ट करके ये ताल बनाया गया है और ज़्यादातर पंजाब में इस ताल को प्रयोग करते हैं, क्योंकि जो त्रिताल है वो उत्तर भारतीय शास्त्रीय संगीत में यानी उत्तर भारत में ज़्यादातर पॉपुलर है। जैसे कि मतलब जो कथक जो डांस है उसमें त्रिताल का बहुत प्रयोग होता है। हालांकि अभी तो हर फॉर्म में हर एक ताल का प्रयोग होता है, जैसा कि ठुमरी वगैरह है उसमें पंजाबी ताल, अद्धा ताल, टप्पा, टप्पा में ज़्यादातर पंजाबी ताल बजता है। तो इस तरीके से त्रिताल को अगर आप जानेंगे, त्रिताल के बारे में अगर आपको पूर्ण नॉलेज होगा तो अद्धा ताल या पंजाबी ताल आपके लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा। तो चलिए पहले देख लेते हैं इस ताल का बोल क्या है या इस ताल के परिचय क्या है, मतलब मात्रा, खंड, ताली, खाली क्या है। बिल्कुल भी त्रिताल जैसे 16 मात्रा की ताल है, 4 खंड है, हर खंड में 4-4 मात्राएं हैं, 1 5 13 पे ताली, 9 में खाली। हो गया ना त्रिताल, अद्धा, पंजाबी, सारे प्रकार एक जैसे हैं। इसका बोल थोड़ा अलग है। कुछ बोल ऐसे हैं कि जिसको चढ़ाने के लिए, आपकी जुबान पे चढ़ाने के लिए आपको बार बार बोलना पड़ता है। देखिए इसका बोल देख लेते हैं। धा धी क धा, धा धी क धा, धा धी धा धा धी क धा। तो कौन सा बोल आया? कधा, धा धी क धा। तो धा धी क, तो वो धी को थोड़ा सा लंबा करके और क को बोल दिया। देखिए मैं हमेशा बोलती हूँ कि ऐसे जो ताल होते हैं ना, इसका काउंट वगैरह आपको आना चाहिए, लेकिन काउंट के हिसाब से अगर आप बोलना चाहेंगे ना तो थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ेगा। इससे अच्छा कि आप मेरे साथ साथ बोल लीजिए। तो चलिए और दो बार बोलते हैं। धा धी क धा धा धी क धा धा ती क ता ता धी क धा। ठीक है, जैसे धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा, दोनों जो धा धिन धिन धा सेम है। फिर तीसरे जो खंड है उसमें थोड़ा अलग होता है, इस तरीके से। तो इसका जो ताली खाली है वो भी देख लेंगे एक बार, तबला के साथ मतलब बोल के हम देख लेते हैं। देखिए, धा धीक धा धा धीक धा धा तीक धा ता तीक धा धा धीक धा धा धीक धा धा तीक धा धा धीक धा धा धीक धा धा धीक धा धा तीक धा ता धीक धा धा धीक धा धा धीक धा धा तीक धा ता तीक धा धा धीक धा धा धीक धा धा तीक धा ता तीक धा धा धीक धा धा धीक धा धा तीक धा ता तीक धा धा धीक धा धा धीक धा धा तीक धा ता तीक धा धा धीक धा धा धीक धा धा तीक धा ता तीक धा धा। जैसे कि मैंने कई बार आपको कहा है कि थोड़ा सा घराना के हिसाब से, इंस्टीट्यूशन के हिसाब से बोल अलग अलग हो सकता है, उसकी आप चिंता ना करें। जो मूल इसका बोल है कधा, कधा का जो यूज़ है वो सब जगह पर होता है। तो इसलिए आप कोशिश कीजिए कि कोई ऑथेंटिक बुक से इसको लिखा जाए या ऑथेंटिक जो बोल है उसको फॉलो करा जाए, क्योंकि ज़्यादातर हम लोग जो पॉपुलर बोल है, मतलब ज़्यादातर लोग जिसको यूज़ करते हैं वही हम लोग यूज़ करना चाहते हैं। क्योंकि जब आप किसी के साथ गाना चाहेंगे, कोई तबला आर्टिस्ट के साथ गाना चाहेंगे, तो वो जो बोल बजाएंगे तो वो आपके कान के साथ मैच होना चाहिए, तभी जाके आप उनके साथ गा पाएंगे। भाई इतने सारे ताल का जर्नी आप क्यों कर रहे हैं? क्या उसको अचार डालना है?
क्या उसको खाली बुक में रख देंगे क्या, या आपको थोड़ा बहुत आ जाएगा, आप किसी के सामने दो चार ताल बोल देंगे, इसके लिए तो नहीं है ना। इसके साथ आपको गाना है। हम जो करते हैं, हम क्यों करते हैं, हम तो तब मतलब ताल बजाएंगे नहीं, लेकिन हमें उसका नॉलेज होना चाहिए और अगर कोई बजाते हैं उसको हम पहचानना चाहिए, और अगर आप गाना चाहें तो आप उसके साथ गा सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो भी आपको अच्छा लगना चाहिए। अगर अच्छा लग रहा है तो भाई कंजूसी किस बात की, आप लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड्स के साथ, आपके स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर दीजिए, और आप कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।